हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 Minutes Engineering. आज का वीडियो वाकई बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज के इस वीडियो के साथ ही अपन शुरू करने जा रहे हैं, शुभारंभ करने जा रहे हैं, एक्सप्लोर करने जा रहे हैं एक दुनिया जिसका नाम है सॉफ्टवेयर टेस्टिंग की दुनिया। बड़ी अहम दुनिया, बड़ी इंपॉर्टेंट है। इस दुनिया के बारे में आपको जानकारी होनी ही चाहिए। लेकिन क्यों, ये पहला सवाल रहता है हर रिस्पेक्टिव स्टूडेंट का किसी भी सब्जेक्ट को शुरू करने से पहले कि सर जी इसकी क्या जरूरत है, इसकी नीड क्या है, अगर ये नहीं रहेगा तो क्या भूचाल आ जाएगा, क्या काम होना बंद हो जाएगा, मतलब सर जी होगा क्या इससे अगर ये नहीं रहा तो, क्या इसके बिना काम नहीं चल रहा है? तो चलिए इस क्यू का ही एक आंसर इस वीडियो के जरिए एक बेसिक आइडिया सॉफ्टवेयर टेस्टिंग की आप तक मैं पहुंचाना चाहूंगा, कुछ एग्जांपल्स आपके साथ शेयर करना चाहूंगा, कुछ terminologies related to software testing आपके सामने पेश करना चाहूंगा। तो इस क्यू का पहले जवाब दे देते हैं कि क्या जरूरत है भाई सॉफ्टवेयर टेस्टिंग की। देखिए जी, सॉफ्टवेयर, सबसे पहले तो सॉफ्टवेयर ये वर्ड पकड़ लीजिए, ये एक ऐसा वर्ड है जो कि ऑलमोस्ट हर इंडस्ट्री में भैया छाया हुआ है, इस्तेमाल भरपूर तरीके से किया जाता है, कहीं स्पेसिफिक तरीके से यूज किया जाता है, कहीं भैया जेनरिक वे में यूज किया जाता है। चाहे फिर भैया हेल्थ इंडस्ट्री ले लो, डिफेंस में ले लो, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ले लो, अलग अलग भैया जगह, IT industry ले लो, हर एक जगह पे भैया ये सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल भरपूर तरीके से किया जा रहा है। अब ये जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, अगर इनको भैया अपना पैसा, इज्जत और जान, यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट तीन चीजें मैं मेंशन कर रहा हूं, पैसा, इज्जत और जान, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं भाई साहब, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। अगर इनकी रक्षा करनी है तो यहां पे सॉफ्टवेयर को टेस्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है। एग्जांपल के साथ बताता हूं, सबसे पहले जान के साथ शुरू करते हैं, लाइफ के साथ शुरू करते हैं। जो ये अपनी हेल्थ इंडस्ट्री, मेडिकल इंडस्ट्री होती है, उसमें भैया बहुत सारे ऐसे इक्विपमेंट्स होते हैं, रिस्पेक्टिव मशीनरीज होते हैं, जो कि आपकी एक पर्टिकुलर डिजीज को जो है रेडिएशन ट्रीटमेंट के थ्रू भैया क्योर करते हैं। सही बात है। तो अब मान लीजिए वो जो रिस्पेक्टिव मशीनरी है, जो कि ऑब्वियसली बात है आपने सॉफ्टवेयर पे ऑपरेट कर दिया, अगर सॉफ्टवेयर में थोड़ा सा भी 19-20 हो जाता है तो पॉसिबिलिटी ये बहुत ज्यादा हाई है कि भाई रेडिएशन की मात्रा, इंटेंसिटी काफी ज्यादा हाई हो सकती है, और वो आपके पेशेंट पे जब गिरेगा तो भाई साहब लाइफ का खतरा तो वहां पे है, तो जान का खतरा वहां पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है कि आपका सॉफ्टवेयर जो है वो टेस्टेड हो। ऐसा नहीं भाई साहब उसमें कभी भी कोई भी बग निकल के आ जाए और वो सीधा किसी के जान पे आ जाए, ये बात आपको यहां पे समझनी है। दूसरी बात पैसा और इज्जत की करते हैं यार। कई बार आपने देखा होगा जो रॉकेट्स हमारे निकलते हैं, है ना, जो रॉकेट्स हमारे लॉन्च होने वाले होते हैं, तो कई सारे ऐसे पास्ट में एग्जाम्पल रहे हैं कि भाई वो रॉकेट जस्ट लॉन्च हुआ ही है और कुछ 10 15 20 सेकंड्स में भैया वो फट जाता है, बीच हवाई में ही भैया फट जाता है, सॉफ्टवेयर एरर्स, बग्स की वजह से, कि भैया वो वैल्यूज अलग इनपुट नहीं दे सकते, वो किस लैटिट्यूड लॉन्जिट्यूड किस डायरेक्शन में जाना है उसमें भैया गड़बड़ी हो जाती है सॉफ्टवेयर कैलकुलेशंस में, तो उस वजह से वो वहां पे आपके रॉकेट फट जाते हैं बीच हवा में। तो यहां पे सोचिए कितना पैसा एक रॉकेट बनाने में, लॉन्च करने में इन्वेस्ट होता है। और भैया ऑब्वियसली बात है, रेपुटेशन, इज्जत तो रहती है कंपनी की, अगर यहां पे वो फट गया तो भैया क्या सोचते हैं लोग, इस तरीके से भी जानिए समझिए इस बात को। मान लीजिए आपने एक प्रोडक्ट बना दिया, उस प्रोडक्ट में एक सॉफ्टवेयर Embedded है। अब सोचिए ये प्रोडक्ट जो है मिलियंस की क्वांटिटी में भैया मार्केट में चला गया और फिर बाद में जाके पता चलता है कि अरे यार इसमें तो एक एरर है, इसमें तो एक बग है। मान लीजिए एक स्पेसिफिक टास्क है एक्स, ये आपका सॉफ्टवेयर परफॉर्म कर ही नहीं सकता है, प्रोडक्ट परफॉर्म कर ही नहीं सकता।
तो अब तब आप क्या करोगे? बग तो मिल गया भैया, तो क्या करोगे? वो जितने भी यूनिट्स, मिलियंस ऑफ यूनिट्स आपने सेल किए थे भैया, उनको रिस्पेक्टिवली आपको वापस से मार्केट से निकालना पड़ेगा और कुछ नया जो कि ये बग फ्री होगा, जो इस फंक्शनलिटी एक्स को परफॉर्म कर पा रहा होगा, उसको मार्केट में रखना होगा। तो सोचिए इसमें भैया आपकी रेपुटेशन, आपका पैसा और जान की बचत, यानी कि रिस्पेक्टिवली इज्जत, पैसा, जान, अगर इसकी बचत करनी होगी तो भैया रिस्पेक्टिवली हमें यहाँ पे सॉफ्टवेयर को टेस्ट करना ही होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है। तो जैसे अभी तक एग्जांपल के थ्रू आप समझ ही गए होंगे कि हमें भाई साहब सॉफ्टवेयर चाहिए बग फ्री सॉफ्टवेयर, उसमें कोई भी फॉल्ट, कोई भी एरर, कोई भी एक्सेप्शन केस जो है वो लाइक you know पहले से हैंडल्ड होना चाहिए। वो पहले से भैया पता होना चाहिए कि हाँ अगर ऐसा हुआ तो ये होगा, ऐसा हुआ तो ये इस तरीके से हैंडल किया जाएगा। आप बात समझ रहे हो, एक्सेप्शन को बढ़िया तरीके से हैंडल करना, बग फ्री एक तरीके से आपका सॉफ्टवेयर होना, ये इंश्योर करने का काम आपका सॉफ्टवेयर टेस्टिंग ये प्रक्रिया करती है और बहुत जरूरी प्रक्रिया है। क्यों है जरूरी, इसका आंसर मैं एग्जांपल के थ्रू आपको पहले ही दे चुका हूं। बात करते हैं भैया इससे होगा क्या, इससे होगा क्या? ऑब्वियस ही बात है, इससे भैया रक्षा होगी। किसकी भैया? जान की रक्षा होगी, है। उसके बाद भैया आपका जो धन है, जो पैसा इन्वॉल्व होगा सॉफ्टवेयर बनाने में, उसको भैया मार्केट में डिप्लॉय करने में, उसकी जो धन है उसकी रक्षा होगी एक तरीके से। ज्यादा फालतू का भैया लॉस नहीं होगा, कंपनी को बड़ा लॉस नहीं होगा। रेपुटेशन जो इज्जत है भैया उसकी भी रक्षा होगी। साथ ही साथ जो सॉफ्टवेयर आ रहा है उसका स्पेसिफिकली अगर मैं बात करूं तो आफ्टर सॉफ्टवेयर टेस्टिंग प्रक्रिया से गुजरने के बाद आपका सॉफ्टवेयर नॉर्मल सॉफ्टवेयर नहीं रह जाता, वो हाई क्वालिटी सॉफ्टवेयर हो जाता है। हाई क्वालिटी सॉफ्टवेयर से मेरा मतलब क्या? Pro software, P R O. What do we mean by P R O? P मतलब परफॉर्मेंस, हाई परफॉर्मेंस, एरो ऊपर दिख रहा है ना, मतलब हाई परफॉर्मेंस की बात कर रहा हूं। हाई रिलायबिलिटी आपको उस सॉफ्टवेयर में मिलेगी एंड हाईली ऑप्टिमाइज्ड सॉफ्टवेयर वो आपको देखने को मिल जाएगा। वो हर एक रिस्पेक्टिव टास्क जो परफॉर्म करता है वो सबसे बढ़िया ऑप्टिमाइज्ड वे में, कम से कम रिसोर्सेज का इस्तेमाल करते हुए कम से कम टाइम में आपको वो जल्दी से जल्दी रिजल्ट ला के दे देगा, वो भी प्रिसाइज एंड एक्यूरेट। ये प्रो नेचर जो है आपको हर सॉफ्टवेयर में देखने को मिल जाएगा after software testing has been performed, और वो भी सही तरीके से भैया अगर परफॉर्म की होगी तो, सही पैरामीटर्स के ऊपर परफॉर्म की होगी तो हाई क्वालिटी सॉफ्टवेयर आपको एट द एंड देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जो रिस्पेक्टिव आपका क्लाइंट होगा, जो यूजर होगा, जो चाहता है कि भाई साहब एक कंपनी से कि यार ये सॉफ्टवेयर आप मेरे को बना के दे दो, तो चलो आपने वो सॉफ्टवेयर बना के तो दे दिया, लेकिन भाई साहब हमें ये भी तो चेक करना है कि क्या उसकी रिस्पेक्टिव यूजर की रिक्वायरमेंट्स हैं। जो एंड यूजर होगा, लेट से यूज करने वाला जो यूजर होगा, क्या उसकी रिक्वायरमेंट, जो उसने जो मुझे फीडबैक दिया था, क्या उस फीडबैक के हिसाब से, क्या उस रिक्वायरमेंट के हिसाब से मेरा ये प्रोडक्ट के स्पेसिफिकेशंस जो अभी मैंने जनरेट किए हैं, डिप्लॉय किए हैं, क्या ये मैच कर रहे हैं, क्या ये रिक्वायरमेंट के हिसाब से जा रहा है। ये भी तो इंपॉर्टेंट होता है, ये भी तो सही है कि भैया आप, आप लाइक बनाया कुछ और वो चाहते कुछ और था, ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना। तो चलिए इसी प्रक्रिया को थोड़ा और डिटेल में समझने के लिए यहां पे हम जानते हैं ये दो टर्म्स के बारे में एक बेसिक आइडिया शेयर करूंगा, बाकी इनके बारे में डिटेल्स आगे आने वाले वीडियोस में तो मैं शेयर करने ही वाला हूं। एक बेसिक आइडिया बता देता हूं, वेरिफिकेशन एंड वैलिडेशन, ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म्स होते हैं जब हम लोग यहां पे सॉफ्टवेयर टेस्टिंग की बात करते हैं। एक सिंपल सवाल है जो कि आपको वैलिडेशन वेरिफिकेशन क्या होता है इसका जवाब दे देगा। सवाल यह है कि वेरिफिकेशन में अपन क्या पूछते हैं, are we building the product right, और वैलिडेशन में क्या करते हैं, are we building the right product. तो भैया सिर्फ इसका इंटरचेंजिंग किया गया, बस इसका इंटरचेंजिंग किया, इसका इंटरचेंज किया तो भैया सारा मतलब बदल जाता है, वेरिफिकेशन का वैलिडेशन हो जाता है, वैलिडेशन का वेरिफिकेशन हो जाता है। लेकिन यार ये नॉर्मली ये क्वेश्चंस मैं अगर पढ़ के दिखाऊंगा तो बड़ा कंफ्यूजिंग लगता है, समझ में नहीं आता कि कौन क्या कहना चाहता है। तो चलो एक एग्जांपल लिया जाए, रियल लाइफ रिलेटेबल। मान लीजिए बचपन में मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूं कि आपने कई सारे पेंटिंग प्रतियोगिताओं में जो है हिस्सा लिया होगा। मैंने तो काफी लिया था भैया, मेरे को पेंटिंग काफी पसंद थी, पर पता नहीं ये बोर्ड पे आती भैया मेरी खराब हो जाती पूरी यार हालत पेंटिंग वाली। तो लेकिन मान लीजिए लेट से अपन सबने जो है पेंटिंग प्रतियोगिता में जो है हिस्सा लिया हुआ है और हमें बोला जाता है कि भाई एक पेंटिंग बनाओ। हमें क्या बोला गया, लेट से एक पेंटिंग बनाओ, ऐसा बोला। तो चलिए फिर यार पेंटिंग बनाना शुरू करते हैं। अब जरा गौर से देखिएगा, पेंटिंग भले ही इतनी अच्छी ना दिखे जो मैं अभी बनाने वाला हूं चित्र, लेकिन भाई वेरिफिकेशन वैलिडेशन बताने के लिए बहुत ज्यादा बढ़िया होगा वो चीज। एग्जाम्पल देखिएगा जरा, मैं एक पेंटिंग बनाने की कोशिश कर रहा हूं कुछ इस प्रकार से, एक पेड़ बना रहा हूं मैं, I am just drawing a tree. थोड़ा टाइम लग सकता है, आप उसको फास्ट फॉरवर्ड भी कर सकते हैं। ये मैंगोज हैं, आम है ये, I don't know ये किस किस्म के है, लेकिन ये कुछ तो आम की तरह ही मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूं, just to inform you that. ठीक है, ये उसके भैया पत्ते हैं कुछ इस तरीके से। अब ये बनाते वक्त जो है आप में से बहुत सारे लोगों ने बोला होगा कि भाई क्या कर रहा है तू, भाई तू कर क्या रहा है, मजाक चल रहा है यहां पे, यहां मजाक चल रहा है, ये किस प्रकार का पेड़ बना दिया, ये गलत तरीका है पेड़ बनाने का। क्या बोला आपने, क्या बोला आपने, ये गलत तरीका है पेड़ बनाने का। भाई तूने रूट्स ऊपर बना दिए, लीव्स नीचे बना दिए, फल नीचे ग्राउंड के नीचे बना दिए, ये ग्राउंड का एरिया है, ये भैया अबव द ग्राउंड एरिया है। तूने भैया वहां पे तने जो उसके रूट्स जो है भैया उसको ऊपर ही बना दिया तूने इस तरीके से। ये कौन सा तरीका है, ये गलत तरीका है। यही होता है वेरिफिकेशन, यही होता है वेरिफिकेशन कि आप मुझसे बोल रहे हैं कि भाई जो तू प्रोडक्ट बना रहा है वो सही तरीके से बना रहा है, यानी जो तू चित्र बना रहा है इस केस में ये प्रोडक्ट ही तो हुआ, ये जो भाई तू चित्र बना रहा है ये सही तरीके से बना रहा है, नहीं बना रहा भाई सही तरीके से, ऐसे थोड़ी ना बनता है पेड़, है ये किस किस्म का पेड़ है कि यार यहाँ पे आम का पेड़ बनाया ना तूने, तो आम भैया ग्राउंड के नीचे उगते हैं क्या या ऊपर उगते हैं भैया रिस्पेक्टिवली, तो ये तो गलत तरीका हुआ। अब इसमें एक और ऊपर की बात मैं बताता हूं, वैलिडेशन। अब उस रिस्पेक्टिव प्रॉब्लम स्टेटमेंट में, उस प्रतियोगिता में जो प्रॉब्लम स्टेटमेंट रखा गया था, उन्होंने बोला था कि भाई ह्यूमन, ह्यूमन नहीं, लेट्स से हम लोग ऐसे बोलते हैं जो नॉर्मल हम लोगों को रिस्पेक्टिवली पेंटिंग में बोला जाता है एसपी, यानी कि सीनरी पेंटिंग करो जिसमें वो पर्वत रहते हैं, पहाड़ रहते हैं, छोटा सा घर रहता है, चिड़िया रहती है, नदी बीच से बहती है और सूर्य रहता है, कुछ इस तरीके से ये पेंटिंग आपको बनानी है। यहां पे सूर्य रहेगा, उसके बाद यहां से जो है नदी कुछ इस तरीके से फ्लो हो रही है, यहाँ पे गांव है, यहाँ पे रिस्पेक्टिवली आपके घर हैं, कुछ इस तरीके से, यहाँ पे चिड़िया चहक रही है, उड़ रही है, कुछ इस तरीके से।
भाई आपको बनाना ये था और आपने बना दिया ये, ये गलत है, इसे बोलते हैं वैलिडेशन। गौर से सुनिएगा question, are we building the right product? बनाना ये था, this was the right thing, और आपने बना दिया ये। मेरे को नहीं लेना देना, आपको भैया रिस्पेक्टिव इंसान बनाना है, बिल्ली बनानी है, कुत्ता बनाना है, ट्री बनाना है, प्लांट बनाना है, जो बनाना है, टेबल बनाना है, टेलीविजन बनाना है, कुर्सी बनानी है, जिसका भी पेंटिंग बनाना है बनाओ, लेकिन मैं तो सिर्फ इसी चीज में इंटरेस्टेड हूं कि क्या वो आपके रिस्पेक्टिवली रिक्वायरमेंट, जो आपका एंड रिक्वायरमेंट है, एंड प्रोडक्ट है, जो, अ, रिस्पेक्टिवली स्पेसिफिकेशन है आपके, क्या उनसे वो मैच करता है कि नहीं, जो बोला गया था बनाने के लिए तो उससे वो रिस्पेक्टिवली मैच करता है कि नहीं। ये तो किसी भी हिसाब से भैया सिनारियो पेंटिंग तो नहीं है, और ये तो भैया जो बनाया है वो अपने आप में भी प्रक्रिया गलत है। तो यहां on the basic level verification आपको समझ में आ गया होगा, और साथ ही साथ वैलिडेशन क्या करने की कोशिश कर रहा है वो भी समझ में आ गया होगा। तो Verification लेवल पे अपन ये देखते हैं कि भाई जो मैं काम कर रहा हूं वो सही भी कर रहा हूं या गलत तरीके से कर रहा हूं। That is, am I building the product right way, क्या मैं सही तरीके से काम कर रहा हूं, जो भी कर रहा हूं as per the user requirement हो भी सकता है, एज पर द रिक्वायरमेंट नहीं भी हो सकता, वो अलग बात है, वो हम वैलिडेशन में चेक करते हैं। लेकिन जो अभी मैं फिलहाल कर रहा हूं वो तो यहां पे पूरी तरीके से गलत था भाई, आपने नोटिस किया होगा। लेकिन वैलिडेशन में अपन क्या बात करते हैं, मैच करने की कोशिश करते हैं कि जो मैंने बनाया है और जो भैया एक्सपेक्टेड था कितना वो रिस्पेक्टिवली सही है। Are we building the right product, क्या हम सही प्रोडक्ट बना रहे हैं, जो चाहिए था, जो मांग रहा था वो सामने वाला, क्या वही हम बना रहे हैं या नहीं। तो सैडली ये मेरी ड्राइंग जो है कंपटीशन के बाहर हो जाती है, क्योंकि ना ये Verification में पास हुई है ना वैलिडेशन में पास हुई है। <laughs> तो भाई अपन जो है इस रिस्पेक्टिव कंपटीशन से बाहर होते हैं। लेकिन होपफुली ये सारी के सारे फंडे बेसिक आइडिया Software Testing की इस वीडियो के माध्यम से आपको समझ में आ गई होगी। अगर आ गई होगी तो भाई इस वीडियो को लाइक कर दीजिए जल्दी, तुरंत अभी के अभी सब्सक्राइब भी कर दीजिए अपने चैनल प्यारे से 5 Minutes Engineering चैनल को, और सबसे ज्यादा जरूरी भाई इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। थैंक्स अ लॉट दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।